प्रियंका गांधी के राजीव गांधी को लेकर दिये बयान पर मंत्री विश्वास सारंग की पृतिकरिया सामने आई है। प्रियंका गांधी के बयान पर कैबिनेट मंत्री विश्वास सारंग ने निशाना साथ ते हुए कहा कि प्रियंका गांधी विक्टम कार्ड खेलना चाहती हैं, नहरू परिवार ने देश भक्तों वा सेना का अपमान और देश की एकता अखंडता उठारा घात किया है, प्रि राय बरेली की सीट सुनिया गांधी की सीट है, राहूल यहां भी हार कर सीट बरबाद करकी ही लोटेंगे, सुनिया गांधी परिवार पर निशाना साथ देए हुए कैबिनेट मंत्री विश्वास सारंग ने क्या कोछ कहा, सीट भी बरबाद करके ही हार कर ही यहां से लोटेंगे, 55 साल की उम्र में कोई व्यक्ति इस तरह मम्मी की गोदी में बैटकर राजनीती करने की कोशिश करता है, यह शर्म नाक है, मुझे लगता है, राहूल गांधी को समझना चाहिए, कि वो अपनी राजनीतिक अस्तित्य उनको पूरी तरह खो चुके हैं, वो कहीं से भी लड़ेंगे, उनको हार ही मिलेगे, कॉंग्रेस के नेता हर समय महिलाओं का महिला शक्ति का अपमान करते आए, चाहे वो कमलनात हो, चाहे वो दिग्विजे सिंग हो, मनी शंकर एयर हो, घडगे जी हो या कॉंग्रेस के और कोई बड़े नेता हो, उन्होंने हर समय महिलाओं का अपमान किया, और केवल महिलाओं का अपमान नहीं किया, महिलाओं पर प्रताड़ना भी की है, चाहे नैना सहानी हत्याकांड हो, या फिर सरला मिश्रा हत्याकांड हो, हर समय महिलाओं को अपमानित करना, महिलाओं को प महिला नहीं एक दलित महिला है दलित का इस तरह से अपमान करना निश्यत रूप से ये कानून की परिधी में आता है इसलिए आप जीतु पटवारी पर जब एफाई आर हुई तो डरते फिर रहें अब माफी मांगने की बाते कर रहें और सही मायने में शब्द के वाण एक ब कहती है कि मैं लड़की हूँ लड़ सकती हूँ अब क्यों नहीं लड़ रहें क्या जीतु पटवारी को प्रदेश अध्यक से नहीं अटाया जाना चाहिए क्या जीतु पटवारी पर कारवाई नहीं होनी चाहिए यदि जीतु पटवारी पर कारवाई नहीं हो रहें तो य केवल और केवल अपमान किया है वो कमान किया है इस देश की एक ताखंडता पर अगांत किया है प्रियंक का चुनाओ के वक्त इस तरह की बातें करती है यह विक्टिम कार्ड अब इस देश में नहीं चलने हाई